इस video में मैं आपको बताने वाला हूं फ्रेंड्स कि दोस्तों अगर आपके पास है Nokia C twelve Pro का मोबाइल और दोस्तों उसमें क्या हो रहा है कि जब आप अपने फ़ोन के पावर बटन पर कुछ देर फिंगर को दबा कर रखते हैं तो आपको यहाँ लॉकडाउन का ऑप्शन मिलता है। तो दोस्तों ये जो है दोस्तों लॉकडाउन मोड सेटिंग क्या होता है और आप इसे कैसे यूज कर सकते हैं, ये सेटिंग किस लिए फ़ोन में होता है, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। चलिए ज़्यादा समय ना लेते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बट उससे पहले चैनल पर नए चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो दोस्तों देखिए, जब आप फिंगर को कुछ देर पावर बटन पर दबा कर रखेंगे तो आपको यहाँ लॉकडाउन का ऑप्शन मिलता है। अब दोस्तों देखिए ये लॉकडाउन सेटिंग का यूज क्या होता है। तो दोस्तों देखिए, जब दोस्तों आपके फ़ोन में फिंगरप्रिंट लॉक दोस्तों सेट होता है तो दोस्तों उसमें दोस्तों क्या होता है कि दोस्तों जैसे ही आप अपने फिंगर को आप अपने मोबाइल फ़ोन के सेंसर पर दोस्तों टच कराएंगे तो दोस्तों आपका फ़ोन हो जाता है अनलॉक, मतलब आपका मोबाइल फ़ोन का लॉक खुल जाता है। तो दोस्तों ऐसे में क्या डर लगा हुआ रहता है कि दोस्तों मान लीजिए अगर आप कहीं पर दोस्तों सोए हुए हैं या फिर दोस्तों आप या फिर दोस्तों आप कहीं पर दोस्तों अचेत अवस्था में हैं, तो दोस्तों वैसे में क्या हो सकता है कि दोस्तों कोई दूसरा व्यक्ति आपके फिंगर को आपके मोबाइल फ़ोन के सेंसर से दोस्तों टच करा के आपके मोबाइल फ़ोन को दोस्तों अनलॉक कर सकता है। या फिर दोस्तों अगर आपने अपने फ़ोन में दोस्तों फेस लॉक सेट कर रखा है तो दोस्तों कोई भी व्यक्ति जो है आपके फेस को दिखाकर आपका मोबाइल दोस्तों अनलॉक कर सकता है। तो दोस्तों ये चीज़ें दोस्तों तब हो सकता है जब आपके फ़ोन में दोस्तों लॉकडाउन मोड दोस्तों नहीं लगा हुआ है, मतलब कि दोस्तों लॉकडाउन मोड में आपने फ़ोन को नहीं करके दोस्तों रखा हुआ है। अब दोस्तों देखिए क्या होता है कि दोस्तों जब आप अपने फ़ोन के पावर बटन को दबाकर यहाँ लॉकडाउन पर क्लिक कर देंगे तो दोस्तों इससे दोस्तों क्या होगा कि दोस्तों आपका फ़ोन दोस्तों चला जाएगा दोस्तों लॉकडाउन मोड में। और दोस्तों देखिए दोस्तों लॉकडाउन मोड में चले जाने से क्या होगा कि अगर आपके फ़ोन में दोस्तों फिंगरप्रिंट लॉक सेट है या दोस्तों फेस लॉक सेट है तो दोस्तों कोई भी व्यक्ति आपके फिंगर को आपके मोबाइल फ़ोन के सेंसर पर भी टच कराएगा तो भी आपका मोबाइल दोस्तों अनलॉक जो है दोस्तों नहीं अनलॉक दोस्तों नहीं हो पाएगा, क्योंकि आपका फ़ोन दोस्तों लॉकडाउन में है, लॉकडाउन मोड में है। या दोस्तों अगर आपने अपने फ़ोन में फेस लॉक सेट सेट करके रखा हुआ है तो दोस्तों अगर कोई भी व्यक्ति आपके दोस्तों मोबाइल को आपके दोस्तों फेस के सामने लाएगा तो भी आपका मोबाइल अनलॉक दोस्तों नहीं हो पाएगा, क्योंकि आपके फ़ोन में लॉकडाउन मोड सेट है। मतलब दोस्तों जब आपके फ़ोन में लॉकडाउन मोड दोस्तों लगा हुआ रहता है तो दोस्तों क्या होता है कि दोस्तों अगर आपका फिंगर भी आपके मोबाइल फ़ोन के सेंसर से दोस्तों टच होगा तभी दोस्तों आपका फ़ोन अनलॉक दोस्तों अनलॉक दोस्तों नहीं होगा। या अगर आपने फेस लॉक सेट कर रखा है तो दोस्तों लॉकडाउन मोड में रहने पर अगर आप भी अपने फेस को दिखाएंगे फ़ोन को तो आपका मोबाइल अनलॉक दोस्तों जो है नहीं होगा, क्योंकि फ़ोन दोस्तों लॉकडाउन मोड में रहता है। तो दोस्तों लॉकडाउन मोड का मेन फ़ायदा आपको दोस्तों ये मिल जाएगा कि अगर आप कि दोस्तों अगर आप कहीं पर सोए हुए भी रहेंगे तो दोस्तों कोई भी व्यक्ति जो है आपके आपके दोस्तों फिंगर को दोस्तों टच करा के फ़ोन को अनलॉक नहीं कर पाएगा या आपके फेस को दिखाकर भी फ़ोन को अनलॉक नहीं कर पाएगा अगर आपके फ़ोन में फेस लॉक सेट होगा तो। तो दोस्तों क्योंकि दोस्तों Nokia C twelve Pro के मोबाइल फ़ोन में दोस्तों जो है फिंगरप्रिंट लगाने का ऑप्शन दोस्तों आपको दोस्तों नहीं मिलता है। जैसे दोस्तों देखिए मैं आपको ये चीज़ें दोस्तों देता हूँ दिखा, तो देखिए हम चलते हैं सेटिंग में और सेटिंग में जाएंगे तो नीचे आएंगे और हम यहाँ सिक्योरिटी पर क्लिक कर देंगे। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं जब हम जब हम स्क्रीन लॉक पर आते हैं तो नीचे आते हैं तो यहाँ पर आप दोस्तों देख सकते हैं कि दोस्तों फिंगरप्रिंट लॉक सेट करने का option Nokia C twelve Pro के मोबाइल में दोस्तों नहीं है। मतलब आप अपने Nokia C twelve Pro के मोबाइल फ़ोन में फिंगरप्रिंट लॉक सेट दोस्तों नहीं कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों Nokia C twelve Pro के मोबाइल फ़ोन में आप दोस्तों आप आपको दोस्तों फेस लॉक सेट करने का ऑप्शन मिल जाएगा। जैसा आप आप यहाँ पर देख सकते हैं ऑप्शन है फेस अनलॉक का, तो आप यहाँ फेस अनलॉक पर क्लिक करके फेस लॉक सेट कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपके फ़ोन में फेस लॉक सेट रहता है तो दोस्तों क्या होता है कि दोस्तों जैसे ही आप अपने फ़ोन की कि दोस्तों आप जैसे ही अपने फ़ोन के पावर बटन को दबाकर अपने फेस को दोस्तों कैमरा के सामने लाते हैं तो दोस्तों मोबाइल अनलॉक हो जाता है। लेकिन दोस्तों जब आपका फ़ोन लॉकडाउन मोड में रहेगा तो दोस्तों फेस अगर आप कैमरा के सामने भी लाएंगे तो आपका मोबाइल दोस्तों अनलॉक अनलॉक नहीं होगा, मतलब लॉक दोस्तों लॉक दोस्तों नहीं खुलेगा। तो फिर दोस्तों अगर फेस लॉक दिखाने पर फ़ोन अनलॉक नहीं हो रहा है तब आपको दोस्तों देखिए क्या करना होगा कि दोस्तों आपका मोबाइल दोस्तों तभी अनलॉक होगा जब आप अपने फ़ोन का दोस्तों मेन दोस्तों मेन लॉक डालेंगे, मतलब आपके फ़ोन में जो भी लॉक सेट है पासवर्ड पिन या पैटर्न, तो जब आप अपने फ़ोन का मेन लॉक डालेंगे तब आपका फ़ोन दोस्तों अनलॉक होगा। क्योंकि दोस्तों लॉकडाउन मोड में रहने पर फिंगरप्रिंट से या फिर दोस्तों फेस से आपका फ़ोन अनलॉक दोस्तों नहीं होगा अगर आपके फ़ोन में फिंगरप्रिंट लॉक या फेस लॉक सेट रहेगा तो। तो इस तरीके से आप दोस्तों लॉकडाउन मोड को आप यूज कर सकते हैं अपने Nokia C twelve Pro के मोबाइल में। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करिएगा।